बागेश्वर उपचुनाव को लेकर HarishRawat के एक बयान पर बीजेपी और कांग्रेस में गर्मा गर्मी बढ़ी है। बागेश्वर में 5 सितंबर को वोटिंग है और कांग्रेस की ओर से प्रचार के लिए HarishRawat को भी मैदान में उतारा गया है। HarishRawat ने बागेश्वर में दो बहुत ही महत्वपूर्ण बयान दिए हैं। पहला, HarishRawat का कहना है कि बागेश्वर की जनता परिवर्तन का मन बना चुकी है। वो मीडिया से बातचीत में इसके पीछे सबसे बड़ी वजह जो बताते हैं, वो कहते हैं कि बीजेपी ने बागेश्वर की जनता को 17 साल से गुमराह किया है। ध्यान में रखा जाना चाहिए कि बागेश्वर सीट पिछले 17 साल से बीजेपी के पास है और इस दौरान उत्तराखंड में कांग्रेस की सत्ता भी रही है। खुद HarishRawat भी मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन बागेश्वर सीट को नहीं हथिया पाए। बागेश्वर सीट का एक सच यह भी है कि कांग्रेस केवल अपने वोट बैंक के जरिए इस सीट को जीत नहीं सकती है। यह पिछले चुनाव परिणाम बताते हैं। इसीलिए बसंत कुमार को इस बार लाया गया है। बसंत कुमार पिछले दो चुनाव से 11 से 16 हजार वोट इस सीट पर हासिल करते रहे। इसीलिए बागेश्वर उपचुनाव को लेकर यह समझना जरूरी है कि वहां पर कांग्रेस खुद चुनाव लड़ रही है या फिर बसंत कुमार को चुनाव लड़ा रही है। कांग्रेस 17 साल से अपने दम पर बागेश्वर में परिवर्तन नहीं कर पाई और इस बार भी यह मुश्किल ही दिख रहा था, क्योंकि पहले से पता था कि बीजेपी चंदन रामदास के किसी परिजन को ही टिकट देगी, जिससे सहानुभूति का माहौल बागेश्वर में बनेगा। यह समझने के बाद ही कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष KaranMahra ने बसंत कुमार को कांग्रेस में शामिल कराया। यानी पहला फैक्टर बागेश्वर में यह बनता है कि दो हारे हुए हाथ मिलकर जीतने की जुगत में है। रही बात बीजेपी की, तो यह चुनाव Pushkar Singh Dhami के लिए एक बड़ी चुनौती है। जिस सीट को पिछले 17 साल से बीजेपी लगातार जीत रही है, अगर उस सीट पर कुछ ऊंच नीच हो जाती है तो जाहिर सी बात है मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami की सत्ता प्रणाली पर ही सवाल खड़े होंगे। हालांकि वो चंपावत में कह रहे हैं कि बाबा बागनाथ की भूमि पर बीजेपी ही जीतेगी। चंपावत की तरह ही बागेश्वर के लोग विकास को चुनेंगे। अब लोग क्या चुनेंगे यह तो 8 सितंबर को ही पता चलेगा। लेकिन बागेश्वर के परिणाम उत्तराखंड की राजनीति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, यह साफ सी बात है।